छत्तीसगढ़ के डोंगरगढ़ से खरकाटोला बोरतालाव मार्ग छत्तीसगढ़ तथा महाराष्ट्र को जोड़ने वाली एक प्रमुख अंतर्राज्यीय मार्ग है। इस मार्ग का निर्माण कार्य काफी पहले शुरू हो चुका था, जिसकी आधी अधूरी स्वीकृति होने की वजह से इस मार्ग का निर्माण कार्य अब तक अधूरा पड़ा हुआ है, जिसको पूरा करने की मांग को लेकर वनांचल के ग्रामीण अरविंद नंदेश्वर आमरण अनशन पर बैठे हुए हैं। उन्होंने पूर्व में चेतावनी दी थी कि अगर इस अंतर्राज्यीय मार्ग का निर्माण कार्य शुरू नहीं होगा तो वह आमरण अनशन पर बैठ जाएंगे। उनका कहना है कि उनका आमरण अनशन अनिश्चितकालीन है और जब तक मांग पूरी नहीं होगी वह अपना अनशन खत्म नहीं करेंगे। इस मार्ग के निर्माण कार्य को पूरा करने हेतु वनांचल के बोरतालाव निवासी अरविंद नंदेश्वर लगातार लड़ाई लड़ते रहते हैं। उन्होंने विभाग के अधिकारी से लेकर जनप्रतिनिधियों, उच्च अधिकारियों तथा प्रधानमंत्री तक को इस मामले पर पत्र प्रेषित किया है। जब इस मामले पर किसी ने कोई ध्यान नहीं दिया, इसके बाद उन्होंने अपनी दी हुई चेतावनी के अनुसार आमरण अनशन शुरू कर दिया। उन्होंने बताया कि जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होगी तब तक आमरण अनशन जारी रहेगा। डोंगरगढ़ से संवाददाता सोन कुमार सिन्हा की रिपोर्ट।
और शासन प्रशासन के द्वारा ये टेंडर हो गया है करके इसको किसी ठेकेदार के माध्यम से डोंगरगढ़ से बोरतलाव रोड के ऊपर खुदवा दिया गया। और ये लगभग विधानसभा चुनाव चल रहा था उस समय, और विधानसभा चुनाव जैसे ही समाप्त हुआ उसके बाद ये यहाँ के पूरा सामग्री वगैरह ठेकेदार ने ले गए और कार्य बंद कर दिया, सड़क निर्माण कार्य, और पूरा खोद करके पूरा सड़क का बर्बाद कर दिया सड़क को। और बर्बाद करने के कारण और इसको ठीक करने के लिए, पुनः कार्य प्रारंभ करने के लिए कई बार ग्रामीणों ने आवेदन दिए। एक बार चक्का जाम भी हुआ, फिर दूसरे बार फिर चक्का जाम हुआ। और उसके बाद आहत होकर मैंने माननीय राज्यपाल, माननीय मुख्यमंत्री, माननीय लोक निर्माण विभाग मंत्री और एसडीएम साहब, जिलाधीश, एसपी और तमाम प्रशासनिक अधिकारी और शासन प्रशासन को अवगत कराया कि अगर 31 अक्टूबर या 30 अक्टूबर तक कार्य प्रारंभ नहीं होता है तो मैं 1 नवंबर से आमरण अनशन में बैठ जाऊंगा करके। और मैंने 1 नवंबर को आमरण अनशन में बैठा था, जिस पर एसडीएम साहब डोंगरगढ़, पुलिस अनुभागीय अधिकारी और लोक निर्माण विभाग के तमाम अधिकारी आकर के मुझे लिखित पर आश्वासन दिए थे कि जल्द से जल्द काम निर्माण कार्य प्रारंभ कर देंगे। लेकिन विगत 3 महीना होने के बावजूद आज तक किसी भी प्रकार से निर्माण कार्य प्रारंभ करने या सड़क निर्माण की स्वीकृति के संबंध में कोई जानकारी नहीं दिया। इससे आहत होकर मैं और इस समस्याओं को देखते हुए फिर एसडीएम साहब को और माननीय नरेंद्र मोदी जी, प्रधानमंत्री भारत सरकार, माननीय नरेंद्र सिंह तोमर, ग्रामीण विकास मंत्री, नई दिल्ली, भारत सरकार एवं डायरेक्टर ग्रामीण विकास मार्ग नई दिल्ली को भी कागज़ दिया था कि मैं आमरण अनशन में बैठ रहा हूँ।
बताएं, जो बोरतलाव रोड की जो निर्माण कब होगा, कैसा होगा?
बोरतलाव निर्माण के लिए ये जो रिवाइज एस्टीमेट जो भेजा गया था, अब लगभग लगभग सारी फॉर्मेलिटी पूर्ण हो चुकी है। उम्मीद है कि बहुत जल्दी में ही शुरू हो जाएगा।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।